एलो फ्रेंड स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल सोच पर परहार में आपको एड़ोकेट सनी शर्मा और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एक लेटेस जज्मिन के साथ कुछ प्रैक्टिकल चीजे समझाने वाल हूँ आपको ध्यान से वीडियो देखना है ताकि आप खुद से डिसाइड कर सके कि आपका नेक्स स्टेप कैसे होगा देखें अधिकतर मामलों के अंदर क्या होता है कि एक पर्टिकुलर टाइम पे वो स्टेज आती है जब आपको यह लगता है कि अब हमको डाइवोस फाइल कर देना चाहिए चीज़ें होती है शादी से लेकर के जब तक हो जाती है वाइफ अपने घर तब तक बहुत सारी चीज़ें होती है और वो बहुत सारा कंटेंट आपने लिखावा होता है एक जगा maximum time यदि कोयम को यह कहे कि सर डाइवोस केस बनाना है यह मेरी storyline है तो हम लोग सबसे पहले क्या करते हो उस storyline को बैठ के आरम से पढ़ते है और यकीन मानेंगे आप उसमें से 50% storyline कम से कम कट हो जाती है जो की नहीं आनी चाहिए जिसका region क्या होता है कि वो उनके according तो ठीक है ल हटा देते हैं तो कहने का मतलब होता है कि जो actual माप के साथ हुआ है उसका अधिकतर पार्ट वो होता है जो की irrelevant होता है useless होता है अब उधारन के लिए आप cruelty ground पर Davos case फाइल कर रहे हैं अब आपको court को यह बताना है कि आपकी wife ने आपके साथ क्या क्या cruelty करी है अब जो जो जटका होता है क्योंकि हमारे हाँ पर आपको पता है अधिकतर जगाओं पर Davos case को final उने में बहुत साल लग जाते हैं और उतने साल के बाद आपकी petition यह क्या के रद कर दी जाए कि आपने जिसे cruelty बताया अब वो तो cruelty है ही नहीं और आपको कोई relief नहीं मिला फिर आप upper court में और upper court में भी मान लेते हैं unfortunately यहीं हो गया तो सोचे आपका कितना समय और कितना पैसा खराब हो जगा दसी हो साल आप अपने खराब कर लेंगे तो दोस्तों यहां हाली में एक ऐसा मामला आया जहाँ पर husband ने family court के अंदर एक case फाइल कर दिया उस case के अंदर उन्होंने बताय challenge किया हाई cuot में जब husband हाई cuot में गए तो हाई cuote ने जब पूरे मामले के तर्फित्यों को देखना था तो हाई cuote ने कहा कि भी husband है नहीं बता रहा है कि जो वाइफ थी वो घर के काम नहीं करती थी यानी घ grin शोले कम कुछ बही Ben जहाती ते सब्सकित कौ देखना तो यहां और अधिकतर मैंने देखा है अधिकतर cases में लोग इस बात को ज़्यादा highlight करते है कि वो घर के काम नहीं करती थी लेकिन ये उस level की cruelty नहीं है कि जिस level पे आपको डैवोस मिल जाए ऐसा quote नहीं है आपर माना और यहाँ पर quote ने फिर से husband की playa जो है वो dismiss कर दी अब आप सोचे कि कितने साल lower quote में फिर कितने साल high quote में that's why बहुत सारी वीडियोस में आपको बताया है कि डैवोस केस फाइल करने में कभी भी जल्दबाजी ना करें पहले ground से strong बनाए हो सकता है आपके पास cruelty के लिए उतरी मजबूत चीज़ें ना हो तो कम से कम एकात कोई other ground ले करके तब आ आपका खराब हो सकता है और उसके बाद में हिम्मत भी नहीं करता है फिर दुबार अचे डैवोस फाइल करने के तो इसलिए दिक्कत हो जाएगी आपको अगर यही चीज आप थोड़ा सा रुक्के करेंगे आपके ground अच्छे होंगे या cruelty जिसके आप बात करें cruelty के आपके दस incident का presentation कैसे हो नहीं और उन दस में से कितने incident ऐसे जो नहीं लिखे जाने चाहिए वो सारी चीजे matter करती है यानि in short अगर हम एक line में conclude करें से तो यह कह सकते हैं आप कि आपका डैवोस केस कैसे frame हुआ है इस बात पर depend करता है बहुत हद तक कि आपको डैवोस मिलेगा या न आपको लगता है भी डैवोस फाइल करना चाहिए आपको legal advice भी ऐसी मिल रही है कि आपको डैवोस केस फाइल करना चाहिए then first of all आपको इस पर working करनी चाहिए working में आप time लीजे एक मेने का time लीजे बीस दिन का time लीजे दो मेने का time लीजे लेकिन उसके बाद जब आप पूर रूप से satisfy हो जाए तब ही आपको case फाइल करना है जल्द बाजी में बिल्कुल भी नहीं करना है चले दोस्ता आज के studio में इतना ही next video में नहीं जानकारी के साथ में आपसे फिर मिलता हूँ तब तक के लिए good bye and thank you for watching take care